नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the jalebi में। दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मुर्गे की कलेजी खाने से पुरुषों में कौन कौन से रोग समाप्त हो जाते हैं। जी हां दोस्तों, मुर्गे की कलेजी, बकरे की कलेजी तो आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा खाई होगी, लेकिन मुर्गे की कलेजी खाने के भी क्या फ़ायदे होते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मुर्गे की कलेजी खाने का जो सबसे पहला फ़ायदा होता है वो ये होता है कि पुरुषों में थकान पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। यानी कि शरीर की जो कैसी भी थकान है, चाहे वो मानसिक तौर पर ही थके क्यों ना हो, इसमें उपस्थित ऐसे केमिकल होते हैं जो सीधे सीधे जाके उनके मस्तिष्क को पिंच करते हैं और ऐसे में उनके शरीर की जो थकान होती है वो रफू चक्कर हो जाती है। तो शरीर की कैसी भी थकान हो, यदि मुर्गे की कलेजी का सेवन अच्छे से किया जाए तो गारंटी के साथ थकान ख़त्म हो जाती है। लेकिन ध्यान रहे, मुर्गा बॉयलर नहीं होना चाहिए, देसी मुर्गा होना चाहिए, ऑर्गेनिक मुर्गा होना चाहिए, कड़कनाथ मुर्गा होना चाहिए, ऐसा मुर्गा होना चाहिए जो स्वस्थ हो। ध्यान रहे, स्वस्थ होना चाहिए, बिल्कुल ऐसे मुर्गे नहीं होने चाहिए तो 10-15 दिन से बिल्कुल कैद हैं और उनको अगर आप खाओगे तो उनके शरीर में ही कुछ नहीं रह जाता, कोई तत्व नहीं रह जाता, उसको खा के आपको सिर्फ और सिर्फ बीमारियां ही होनी है। दूसरा फ़ायदा दोस्तों होता है पुरुषत्व के लिए। जी हाँ दोस्तों, पुरुषत्व के लिए बहुत सारे पुरुषों में शुक्राणुओं की संख्या कम होती जा रही है क्योंकि स्ट्रेस इतना ज़्यादा है। और तो और दोस्तों, पुरुषों की सबसे बड़ी समस्या ये स्तंभन की भी हो जाती है। एक उम्र के बाद उनको तरह तरह की एंजाइटी होती है जिसके कारण उनके का जो प्राइवेट पार्ट होता है उसमें स्तंभन नहीं हो पाता है। तो यदि मुर्गे की कलेजी का प्रॉपर तरह से पका कर भून कर खाया जाए तो 3 से 4 महीने के अंदर गजब के परिणाम पुरुषों में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों आँखों की रोशनी में, जी हाँ दोस्तों, आँखों की रोशनी यदि किसी भी लड़के की कम हो गई है तो उसको भी मुर्गे की कलेजी का सेवन करना चाहिए, बहुत अच्छा होता है दोस्तों। इसके अलावा चौथा फ़ायदा होता है आयरन की कमी की आपूर्ति में। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, तो मैं उनको बता दूं यदि वो नॉन वेजिटेरियन है तो आप मुर्गे की कलेजी का सेवन कर सकते हैं। यदि वेजिटेरियन है तब तो आप चना खा सकते हैं, लेकिन यदि नॉन वेज आप खाते हैं तो आप कलेजी का सेवन ज़रूर करें। इसमें ज़्यादा अमाउंट में आयरन पाया जाता है तो आपके शरीर में आयरन की कमी बिल्कुल भी नहीं होगी। एनीमिक पेशेंट को ज़रूर लेना चाहिए, महिलाएं जो कि गर्भवती हैं उनको इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो दोस्तों देखा आपने मुर्गे की कलेजी के फ़ायदे। होप आप मार्केट में जाएंगे तो ख़रीदेंगे और ज़रूर खाएंगे, इससे आप बहुत ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं। साथ ही साथ मैं आपसे ये भी कहूँगा कि आपकी कोई जानकारी हो स्वास्थ्य संबंधी तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताना बिल्कुल भी मत भूलिए। हम प्रत्येक प्रश्न के आंसर देना उचित समझते हैं तो ज़रूर देते हैं। साथ ही साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, ताकि अन्य लोग भी इस महत्वपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।